तो देखिए बच्चों, आज जो नवोदय का एग्जाम हुआ है उसका मैथ में जो पूछा हुआ है तो कैसे हम उसको सॉल्व करेंगे, एक एक करके सॉल्व करके चेक कर लेते हैं कि कौन सा सही है। आप भी मिला लीजिए कितना आपने सही किया है। इकतालीस में क्वेश्चन है कि एक वस्तु के क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अंतर दो सौ चालीस रुपया है, यदि लाभ बीस परसेंट है तो विक्रय मूल्य कितना है। तो इसके लिए हम लोग क्या कर लेंगे कि मान लेंगे क्रय मूल्य जो है वो एक रुपया है, ठीक ना, तो मान लेंगे कि क्रय मूल्य जो है वो एक रुपया है, तो लाभ प्रतिशत पर क्या होता है, लाभ गुणे सौ बटा में क्रय मूल्य, तो लाभ यहाँ पर बीस रुपया है, लाभ प्रतिशत बीस है, लाभ दो सौ चालीस गुणा सौ बटा में एक हो गया, तो ये एक से और बीस से करेंगे बीस एक्स हो गया और चौबीस हज़ार, चौबीस दो सौ चालीस से और सौ से गुणा किए तो ये कटा देंगे तो बारह सौ रुपया हो जाएगा। मतलब कि क्रय मूल्य आपका बारह सौ रुपया हो गया और विक्रय मूल्य जो है दो सौ चालीस रुपया अधिक है, तो बारह सौ में दो सौ चालीस जोड़ देंगे, मतलब कि चौदह सौ चालीस रुपया आ गया। तो यहाँ पर आपका जो है सही आंसर जो है चौदह सौ चालीस रुपया होगा, बी ऑप्शन जो है बिल्कुल सही है। अब देखिए, एक पानी की टंकी की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः ग्यारह मीटर, दस मीटर और नौ मीटर है। यह टंकी पानी से छः मीटर की ऊंचाई तक भरी हुई है, तो पानी की टंकी का कितना भाग खाली है। तो क्या करेंगे हम लोग कि टंकी का आयतन पहले निकाल लेंगे, तो लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई होता है, तो ग्यारह गुणे दस गुणे नौ करेंगे ना, तो ग्यारह निन्यानवे नौ सौ नब्बे हो गया। पानी का आयतन निकाल लेंगे तो पानी का निकालेंगे तो ग्यारह गुणे दस गुणे छः हो गया, छः सौ साठ मीटर हो गया, घटा लेंगे उसको तो खाली भाग तीन सौ तीस हो गया। अब क्या करेंगे कि नौ सौ नब्बे में गुणा एक्स बराबर तीन सौ तीस, तो इसको कट जाएगा ये एक बटा तीन भाग, मतलब कि जो है एक बटा तीन भाग जो आपका बी ऑप्शन जो है वो सही आ जाएगा। अब है तैंतालीस में है कि एक हॉल के फर्श जिसकी बीमाएँ बारह गुणे दस मीटर है को पूरी तरह से ढकने के लिए बीमाएँ दस सी एम गुणे आठ सेंटीमीटर में कितनी आयताकार टाइल्सें चाहिए। तो इसके लिए जो हम निकाले नि, निकालेंगे टाइल्स की संख्या, तो देखिए यहाँ पर मीटर में है और इस सेंटीमीटर में है, ठीक ना। तो हम क्या करेंगे, क्या क्या करेंगे हम लोग कि इसको गुणा कर लेंगे, हो जाएगा बारह गुणे बार बारह गुणे दस, इसको बदलेंगे सेंटीमीटर में तो सौ गुणे सौ कर लेंगे, और बटा में दस गुणे आठ है ना, दस गुणे आठ। अब इसको कटा देंगे, जीरो जीरो कट गया, और चार दूनी आठ, चार तीन बारह, दो से दो से पचास बार में, तो पच्चीस पंद्रह पर तीन जीरो, यानी कि पंद्रह हजार जो है इसमें बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा।
यदि एक विक्रेता एक कुर्सी को पंद्रह परसेंट लाभ के स्थान पर आठ परसेंट लाभ पर बेचता है तो उसे छप्पन रुपये कम मिलते हैं, तो कुर्सी का क्रय मूल्य कितना होगा? तो देखिए मान लेते हैं कि सौ रुपया उसका क्रय मूल्य है, तो सौ रुपया का पंद्रह परसेंट लाभ निकालेंगे ना तो एक सौ पंद्रह रुपया होगा, और फिर आठ परसेंट निकालेंगे तो एक सौ आठ रुपया हो गया। अंतर कितने का आएगा? एक सौ पंद्रह एक सौ आठ है तो सात रुपये का अंतर आया, तो सात रुपया कम मिलता है सौ रुपया पर, इसलिए एक रुपया कम मिलेगा सौ बटा में सात, इसलिए छप्पन रुपया का अंतर है ना, तो छप्पन पर कितना हो जाएगा? सौ बटा सात गुणा छप्पन, सात आठ छप्पन, तो आठ से सौ से आठ सौ रुपया, आठ सौ रुपया जो है यहाँ पर आठ सौ रुपया जो है बी ऑप्शन सही हो जाएगा। पैंतालीस देखते हैं कि एक मालगाड़ी जिसकी लंबाई एक किलोमीटर एक किलोमीटर है, पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चल रही है, इस मालगाड़ी को दो किलोमीटर की लंबी सुरंग से निकलने में कितना समय लगेगा? तो देखिए एक किलोमीटर जो है वो रेलगाड़ी हो गई और दो किलोमीटर का सुरंग हो गया, तो कुल दूरी कितना हो गया? एक का दो तीन किलोमीटर हो गया। समय बराबर क्या होता है? दूरी बटा में चाल होता है, तो तीन बटा में पैंतालीस हो गया, तो तीन से पंद्रह बार में कट जाएगा, पंद्रह तीन पैंतालीस, एक बटा में पंद्रह घंटा हो गया, ठीक ना। इसको मिनट में बदल लेंगे तो गुणा साठ कर देंगे तो पंद्रह चौका साठ, चार मिनट। तो यहाँ पर आपका सही समय हो जाएगा, ऑप्शन जो है डी ऑप्शन सही होगा, ठीक ना। अब करा कि पाँच हज़ार पाँच सौ पचपन को, को लिखा जाता है, तो पाँच इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार, पाँच हज़ार पाँच सौ पचपन डी ऑप्शन सही है। सभी अंक को नौ सात जीरो तथा चार का प्रयोग कर चार अंक की बड़ी से बड़ी संख्या तथा छोटी से छोटी संख्या का अंतर कितना है? तो बड़ी से बड़ी संख्या निकालेंगे तो बड़ी से बड़ी संख्या करेंगे तो नौ सात चार जीरो हो गया, छोटी संख्या चार जीरो सात नौ हो गया, घटा देंगे एक छः पाँच, एक छः छः पाँच, ये जो है अंतर आएगा, मतलब डी ऑप्शन सही हो गया। दो संख्याओं का योगफल आठ है तथा उनका गुणनफल पंद्रह है, उनके व्युत्क्रमों का योगफल क्या होगा? तो यहाँ पर देखिए दो संख्याओं का जो योगफल है वो आठ है, तो तीन पाँच प्लस तीन आठ हुआ ना, गुणनफल पंद्रह है तो पाँच गुणा तीन पंद्रह, व्युत्क्रम का योगफल माने बाटा में एक बटा में तीन एक बटा में पाँच जोड़ेंगे तो ये पाँच तीन पंद्रह लस हो गया, तो तीन पाँच पंद्रह, पाँच तीन पंद्रह, पाँच तीन आठ बटा में पंद्रह आंसर हो गया। यहाँ पर जो है हो जाएगा आठ बटा में पंद्रह सही ऑप्शन है। अब कह रहा है कि इतना का महत्तम समापवर्तक निकालिए, तो महत्तम में क्या होता है कि उसको हम सबको लिख लेते हैं, इतना दिया हुआ है, इतना दिया हुआ है, इतना दिया हुआ है। तो मौसम में क्या होता है, जो तीनों में शामिल है, तो इसमें तीनों में क्या है, दो पर तीन है, इसमें तीन पे तीन है, तीन पे दो है, तीन पे चार है, मतलब तीन पे दो शामिल सब में है। अब इसमें पाँच पे पाँच है, पाँच पे दो है, पाँच है, तो मतलब कि पाँच शामिल है सब में, और इसको नहीं लिखते हैं। तो ये दो पर तीन, तीन पे दो गुणे पाँच, तीन पे दो गुणे पाँच, मतलब कि डी ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल सही है, डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक ना।
तीन, यदि तीन क्रमागत संख्या का योगफल पंद्रह है तो बीच वाली संख्या का वर्ग कितना होगा? तो तीन क्रमागत संख्या का निकालेंगे तो एक मान लिए एक्स, एक्स प्लस वन दूसरा हो जाएगा, एक्स प्लस टू तीसरा हो जाएगा। इसको जोड़ेंगे पंद्रह करना है तो तीन एक्स प्लस तीन बराबर पंद्रह तो हो जाएगा, यहाँ पे एक्स बराबर बारह बटा में तीन तो चार हो गया, एक संख्या चार हो गया, एक पाँच हो एक छः हो गया, तो बीच वाला कितना है पाँच, तो पचास है पच्चीस आ गया। तो यहाँ पर जो है इसमें बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि सम संख्या जो चार या अधिक अंकों की आठ से भाज्य है यदि उसके अंतिम तीन अंक आठ से भाज्य हैं, डी ऑप्शन सही है। पाँच सेंटीमीटर को किलोमीटर में बदलें तो पाँच सेंटीमीटर को बदलना है किलोमीटर में तो क्या करेंगे, पाँच बटा में पाँच बटा में एक हज़ार हो जाएगा और सेंटीमीटर है तो इसको बदलेंगे तो गुणा एक बटा में सौ हो जाएगा। मतलब कि एक दो तीन चार पाँच, पाँच अंक के बाद दशमलव होगा तो जीरो दशमलव एक दो तीन चार पाँच ये हो जाएगा। तो यहाँ पर हो गया आपका सी ऑप्शन जो है ये एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच, सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या तीन चार पाँच तथा छः से विभाजित है? तो जो साठ है वो विभाजित है, उसका मसा निकाल लेंगे, मसा साठ आएगा, सॉरी लसा निकालेंगे लसा साठ आएगा। चार पॉइंट दो तीन नौ को जीरो पॉइंट नौ से भाग देने पर कितना प्राप्त होगा? तो इसको हटाएंगे, पॉइंट में बदलेंगे तो यहाँ पर जो पॉइंट में बदलेंगे तो हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर बटा में तीन तीन जीरो हो जाएगा, अब नौ बटा में दस हो जाएगा, कटा देंगे, भाग देंगे, चार दशमलव सात एक आ रहा है तो चार दशमलव सात एक बी ऑप्शन सही होगा। मेरी घड़ी का समय सात पॉइंट जीरो पाँच पर आता है तो यह पच्चीस मिनट आगे है, सही समय क्या होगा? तो घटा देंगे, सात पॉइंट जीरो पाँच से पच्चीस घटा देंगे तो छः छः बजकर चालीस मिनट मिनट होगा, छः चालीस प्रातः जो है ये होगा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब है कि अस्सी विद्यार्थियों का एक समूह पिकनिक पर गया, इस समूह में से बीस परसेंट विद्यार्थी लड़कियां हैं तथा शेष लड़के हैं, तो उसमें से कितनी और लड़कियां सम्मिलित किए जाए कि समूह में सत्तर परसेंट हो जाए। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि विद्यार्थियों की संख्या अस्सी है ना, और लड़कियों की संख्या अस्सी का बीस परसेंट आठ दूनी सोलह आएगा। लड़कों की संख्या अस्सी परसेंट है तो आठ अठाई चौंसठ हो गया। लड़कों की संख्या सत्तर परसेंट करनी है तो आठ सत्ते छप्पन हो गया। अब इसको चौंसठ में से छप्पन घटा लेंगे, आठ बच गया। तो इसमें जो है आठ ऑप्शन डी में सही है। बारह सौ पचास मीटर लंबी एक रेलगाड़ी दो मिनट में एक किलोमीटर की दूरी तय करती है रेलगाड़ी, दूसरी खड़ी रेलगाड़ी को चार मिनट में पार कर लेती है, तो खड़ी रेलगाड़ी की लंबाई कितनी होगी?
तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, देखिए 1250 मीटर लंबी है ना, तो एक मीटर तय करती है समय दो मिनट में, तो एक मिनट में कितना किया 500 मीटर, तो चार मिनट में 2000 मीटर चला। तो दूसरी रेलगाड़ी की लंबाई कितना होगा, 2000 में से घटा देंगे 1250 तो 750 मीटर आंसर हो जाएगा। इसमें 750 होगा, सी ऑप्शन सही है। अंठावन में कि रहीम ने दिनेश को 10 अंक अधिक प्राप्त किए, जॉर्ज ने रहीम से 25 अंक कम प्राप्त किए, सभी तीनों के अंकों का योगफल 235 है। तो अंक तो जॉर्ज ने कितना अंक प्राप्त किया, तो एक का एक मान लिए, एक का दस ज़्यादा है, फिर माइनस पच्चीस जॉर्ज का हो गया है। इन तीनों को सॉल्व करेंगे तो तीन एक्स हो गया, और ये जो है तीन एक्स हो गया माइनस पंद्रह, और ये दस है तो दस में से पंद्रह करके पाँच हो गया, और दो सौ पै दो सौ पैंतीस है, तो पाँच आके इधर प्लस हो गया दो सौ चालीस हो गया, बटा में तीन तो अस्सी हो गया। जॉर्ज के अंक अस्सी माइनस पंद्रह पैंसठ बच गया। तो यहाँ पर जो है बी ऑप्शन सही होगा। और इसको सरल करना है, दस गुणे दस प्लस चार सौ भागा सौ माइनस पचास माइनस तीन ऊपर आर डी है, रिकरिंग है, तीन दस। तो पहले हम लोग जो होता है ना उसको ऊपर वाले को जो चिन्ह होता है उसको सॉल्व करते हैं, तो दस तीन तीस हो जाएगा। बोडमास पर इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो दस टाइम इधर सौ हो जाएगा, चार सौ इसको हम लोग पचास में तीस करेंगे तो बीस हो जाएगा, बीस सौ में से बीस घट गया अस्सी, अब अस्सी का चार सौ भाग देना है तो आठ पचास चालीस पाँच हो गया, तो सौ प्लस पाँच एक सौ पाँच आंसर हो जाएगा। इसमें आपका एक सौ पाँच आंसर डी ऑप्शन सही है। तीन सौ साठ ग्राम तीन की ग्राम का कितना परसेंट है, तो इसको निकालना होगा, तो तीन सौ साठ जो है कितना परसेंट, एक्स परसेंट मान लिए इसको, और तीन की ग्राम मतलब कि तीन हज़ार हो गया, तो जीरो जीरो कट गया, ये एक्स परसेंट मतलब बटा में सौ कर दिए, और एक्स बराबर हो जाएगा तीन सौ साठ बटा में तीस, तो कटा गया तो बारह परसेंट, इसमें जो है बारह परसेंट सही है। तो स्टूडेंट्स ये आपके जो है मैथ बिल्कुल सही है। Thank you very much.